आज रिलीस होने वाली फिल्म है मैं अटल हूँ और बताते हैं आपको इस फिल्म के बारे में हमारी राए मैं अटल हूँ is a biopic on the 10th Prime Minister of India, Atal Bihari Bajpai, who was a politician, poet and a writer. Atal ji first served as a Prime Minister for 13 days in 1996, then for 13 months between year 1998 and 1999, and finally a full term from 1999 to 2004. मैं अटल हूँ is a journey of Atal ji, whose roots are in Gwalior and Bateshwar. ये फिल्म अटल जी के personal life, poetry, journalism और political career को दर्शाती हैं. ये फिल्म अटल जी के कुछ अंचुल पहलूओं को भी बहुत खूपसूरती से दर्शाती हैं. लेकिन अटल जी के बारे में सब कुछ बताना और दिखाना दो घंटों में तो मुम्किन नहीं हैं. And that's the reason this film looks incomplete. अब ये फिल्म कमर्शिल फिल्म तो है नहीं, तो इस फिल्म का बॉक्स ओफिस पे धूम मचाना तो थोड़ा मुश्किल लग रहा है. इस फिल्म को मास सेंटर्स में तो सक्सेस मिलने से रही. But yes, critically, this film will be applauded. इस फिल्म का सबसे सटीक और सही पहलू है. अटल बिहारी वाजपई की कास्टे, यानि की पंकच द्रिपाटी. उनके अभिने के बारे में जितना कहा जाए उतना कम है. पंकच is the lifeline of this film और उनका अभिने इस पूरी फिल्म को बांदे रखता है. अब ये तो हो गई मैं अटल हूँ पे हमारी राए. अगर आपने ये फिल्म देख ली है, तो आप हमें अपनी राए हमारे कॉमें सेक्शन में जरूर लिख के बताएं. हर हफते हम आप तक फिल्मों के बारे में अपनी राए यूँ ही लाते रहेंगे. And for all the latest happenings in the entertainment world, do like, share and subscribe to our channel. Because we at Bombay Blues celebrate entertainment.